स्वागत है आपका अपना प्यारा सा YouTube चैनल TANWEER SIR पर। आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, सलाम, आदाब। मेरे प्रिय साथियों, जैसा कि आप सभी को पता है कि 26 तारीख को एग्ज़ाम शुरू हो चुका है। एग्ज़ाम बहुत सारे दोस्तों ने दिया भी है और वक्त और हालात को देखते हुए, सिचुएशन को देखते हुए हमने आज आपके लिए बाल विकास से 40 प्रश्न लेकर आया है। यानी कि बाल विकास, जिसको इंग्लिश में बोला जाता है चाइल्ड डेवलपमेंट, ये बाल विकास का जो 40 प्रश्न है, समझिए कि इसको हमने निचोड़ कर लाया है, सिलेक्ट कर किया है जो बाल विकास से very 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 important question है। सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बाल विकास से। बाल विकास जिसको आप इंग्लिश में चाइल्ड डेवलपमेंट बोलते हैं। बिहार सक्षमता परीक्षा 2024 के लिए बाल विकास से ये 40 प्रश्न है और टोटल इंपॉर्टेंट ही प्रश्न है। चलिए पहला नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन क्या है, लेकिन इससे पहले मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या इस चैनल पर जो भी पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं या पहले से हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो मेरे भाई मेरे दोस्त जो भी हो आप इसको सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता है, एक पैसा भी नहीं लगता है, बस एक सेकंड का समय लगता है। इतना आप मेरे लिए कीजिए कम से कम, जिससे होता क्या है कि मुझे सपोर्ट मिलता है। तो इसमें कोई कमी नहीं कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, प्यारा सा कमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उनके लिए भी ये फायदा फायदेमंद साबित हो सके। चलिए पहला नंबर क्वेश्चन है इसका, विकासवाद के समर्थक हैं। विकासवाद के समर्थक हैं, हम ऑप्शन चारों नहीं लेंगे, इसका जो आंसर होगा डायरेक्ट वही बोलेंगे क्योंकि ज़्यादा टाइम लग जाएगा उसमें और उतना वक्त नहीं है। एग्जाम करीब है, एग्जाम भी दिया भी जा रहा है और एग्जाम जिनका होने वाला है वो भी करीब है। तो यहाँ ध्यान देंगे, ऑप्शन नंबर ए है डीके एवं बुश, ऑप्शन नंबर बी है गाल्टन, ऑप्शन नंबर सी है डार्विन, ऑप्शन नंबर डी सभी, इसलिए इसका आंसर होगा सभी। Option number D is the right answer, सभी। यहाँ पे डीके एवं बुश, गाल्टन और डार्विन ये सभी विकासवाद के समर्थक हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दो, दो नंबर क्वेश्चन है, शब्द इमोशन का अर्थ है। तो शब्द इमोशन का अर्थ, अर्थ क्या है? तो ऑप्शन ए है उत्तेजित करना, तो ये भी है। ऑप्शन बी है उथल पुथल पैदा करना, तो ये भी है। ऑप्शन सी है हलचल मचाना, तो ये भी है। यानी कि इसका सही आंसर होगा option number D. Option number D is the right answer, सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. Three number question है, संवेग अभिप्रेरकों का भावात्मक पक्ष है, यह कथन किसका है? तो यह कथन बर्नी का है, इसलिए इसका सही आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, Barney. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number four, four number question है, संवेग प्रकृति का हृदय है, यह कथन है। संवेग प्रकृति का हृदय है, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, McDougall. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Question number five, five number question है, फिजिक एंड कैरेक्टर पुस्तक के लेखक हैं। फिजिक एंड कैरेक्टर पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर होगा option number B. Option number B is the right answer, Kretschmer.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छह, छह नंबर क्वेश्चन है, संवेगहीन व्यक्ति को माना जाता है। संवेगहीन व्यक्ति को क्या माना जाता है? तो इसका सही आंसर होगा option number B, option number B is the right answer, पशु। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सात, सात नंबर क्वेश्चन है, विकास का तात्पर्य है। विकास का क्या तात्पर्य है? तो इसका सही आंसर होगा वह प्रक्रिया जिसमें बालक परिपक्वता की ओर बढ़ता है। तो यही इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A is the right answer, वह प्रक्रिया जिसमें बालक परिपक्वता की ओर बढ़ता है, विकास का तात्पर्य यही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, आठ नंबर क्वेश्चन है, एज ऑफ प्यूबर्टी कहलाती है। एज ऑफ प्यूबर्टी क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, पूर्व किशोरावस्था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ, नौ नंबर क्वेश्चन है, व्यक्ति के स्वाभाविक विकास को कहते हैं, यानी व्यक्ति के स्वाभाविक विकास को क्या कहते हैं? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, अभिवृद्धि। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, दस नंबर क्वेश्चन है, बाल विकास को कितने भागों में बांटा जाता है? बाल विकास को कितने भागों में बांटा जाता है? तो इसका सही आंसर होगा option number C, option number C is the right answer, चार भागों में बांटा जाता है। ध्यान देंगे, मैं एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहूंगा कि ये बाल विकास से मैंने जो क्वेश्चन लेकर आया है चालीस question, very very important question है। समझिए कि मैंने पूरा बाल विकास से ये चालीस प्रश्न निचोड़ कर लेकर आया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफी मेहनत लगा है मेरे भाई। तो प्लीज आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, इतना सपोर्ट जरूर कीजिए, इसमें कोई कमी नहीं कीजिए, ईमानदारी से सपोर्ट जरूर कीजिए, ईमानदारी पूर्वक आप इसको जो है सब्सक्राइब जरूर कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, बालक के विकास की प्रक्रिया एवं विकास की शुरुआत होती है। बालक के विकास की प्रक्रिया एवं विकास की शुरुआत होती है, तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, जन्म से पूर्व। बालक के विकास की प्रक्रिया एवं विकास की शुरुआत होती है जन्म से पूर्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह नंबर क्वेश्चन है, विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती है, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, Hurlock का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, तेरह नंबर क्वेश्चन है, शैक्षणिक दृष्टि से बाल विकास की अवस्थाएं हैं। शैक्षणिक दृष्टि से बाल विकास की अवस्थाएं हैं, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए शैशवावस्था, तो यह भी होगा। ऑप्शन नंबर बी बी है बाल्यावस्था, तो यह भी होगा। ऑप्शन नंबर सी है किशोरावस्था, तो यह भी होगा। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number D, option number D is the right answer, सभी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, चौदह नंबर क्वेश्चन है, मानव की वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए विकास की दिशा का सिद्धांत, तो ये भी सही होगा। ऑप्शन बी है परस्पर का सिद्धांत, तो ये भी सही है। ऑप्शन सी है व्यक्तिगत भिन्नताओं का सिद्धांत, तो ये भी सही होगा। ध्यान देंगे यहाँ सिद्धांत जो भी लिखा गया है टाइप हुआ है, थोड़ा सा यहाँ गड़बड़ हो गया है, दुआ हो गया है, ध होना चाहिए, इसलिए इस पर ध्यान देने की जरूरत है। ये सिद्धांत है, इसलिए इसका सही आंसर होगा option number C D. Option number D is the right answer, सभी सिद्धांत ऐसे ही होगा, यहाँ पे सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान व्यक्ति के जन्म से वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन एवं व्याख्या करता है, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, Crow व क्रो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह, सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कारक व्यक्ति की वृद्धि या विकास को प्रभावित करता है? तो इसका सही आंसर होगा भोजन, व्यायाम, ग्रंथियों की क्रियाशीलता, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी आंसर हो जाएगा सभी। <clears throat> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह नंबर क्वेश्चन है, स्किनर का मानना है कि विकास के स्वरूपों में व्यापक व्यक्तिगत भिन्नताएं होती है, यह विचार विकास के किस संदर्भ में है? तो इसका सही आंसर होगा option number A. Option number A is the right answer, व्यक्तिगत भिन्नता का सिद्धांत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह नंबर क्वेश्चन है, किस वर्ष के बीच लड़कियां तेजी से बढ़ती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Option number A is the right answer, बारह से चौदह वर्ष के बीच लड़कियां तेजी से बढ़ती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, किशोरावस्था में किशोरों में कौन से गुण आ जाते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए है वीर पूजा की भावना, ये भी ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है विपरीत लिंग के प्रति लगाव, ये भी अच्छा है, इसमें सही आंसर होगा इसका, ऑप्शन ये भी हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी है कल्पना की प्रधानता, तो ये भी सही होगा, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। Option number D is the right answer, सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस, बीस नंबर क्वेश्चन है, किस अवस्था को यौवन एवं बाल्यावस्था के मध्य का संधि काल कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Option number C is the right answer, किशोरावस्था। ध्यान देंगे, मैंने आपको बोला है कि ईमानदारी पूर्वक आप यदि वीडियो देख रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ईमानदारी पूर्वक दिल पर हाथ रख के देखिए, आपको लगेगा कि सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। इसलिए ईमानदारी से जो भी काम किया जाता है वो आप उसमें सफल जरूर होते हैं। मैं अपना काम तो करता हूँ, इसलिए मेरे भाई, मेरे दोस्त, मेरे शिक्षक साथी जो भी है आप, आप भी अपना काम ईमानदारी पूर्वक कर लीजिए। थोड़ा सा इस चैनल को बस सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, एक सेकंड का समय इतना जरूर दे दीजिए। लाइक और कमेंट प्यारा सा जरूर कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, किस देश में किशोरावस्था की आयु पश्चिम के ठंडे देशों की अपेक्षा एक वर्ष पूर्व शुरू हो जाती है? तो इसका सही आंसर होगा option number B, option number B is the right answer, Bharat. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस, बाईस नंबर क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा की उत्पत्ति लैटिन भाषा के भाषा के किस शब्द से हुई है? तो अभिप्रेरणा की उत्पत्ति लैटिन भाषा के मोटुम से, मोटुम शब्द से हुई है। तो इसका सही आंसर होगा option number C, option number C is the right answer, motum, M O T U M, motum या मोटम कह सकते हैं जो भी। लेकिन अभिप्रेरणा की उत्पत्ति लैटिन भाषा की किस शब्द से हुई है? तो motum, M O T U M, motum. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईस नंबर क्वेश्चन है, प्रेरणा की प्रक्रिया किसके अभाव में शुरू नहीं हो सकती है? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, आवश्यकता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस, चौबीस नंबर क्वेश्चन है, वृत्तियों को अभिप्रेरणा के स्वरूप में माना है, क्या माना है भाई? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, मैकडूगल ने वृत्तियों को अभिप्रेरणा के स्वरूप में माना है। किसने? तो मैकडूगल ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, <clears throat> अभिप्रेरणा की प्रविधियां है। तो इसका सही आंसर होगा ए, सीखने की इच्छा, परिपक्वता, शिक्षण विधियां, ये भी होगा। ऑप्शन बी है प्रशंसा तथा निंदा, प्रगति का ज्ञान, आकांक्षा स्तर, ये भी होगा। ऑप्शन सी है सफलता एवं असफलता, प्रभाव का नियम, पुरस्कार एवं दंड, तो ये भी सही है, ये भी होगा। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number D is the right answer, सभी हो जाएगा इसमें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, प्रेरक कोई भी विशेष आंतरिक कारक अथवा दशा है जो क्रिया को प्रारंभ करने वाला अथवा बनाए रखने को प्रवृत्त होता है, यह मत है, यानी किसका मत है भाई? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, Guilford का, यह मत गिलफोर्ड का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, जॉन पी डेसेको ने अभिप्रेरणा की उत्तरदायी कारक बताए हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जागरूकता आशा, ऑप्शन नंबर बी है प्रोत्साहन, ऑप्शन नंबर सी है अनुशासनात्मक क्रियाएं, इसलिए इसका सही आंसर होगा option number D right answer सभी। जॉन पी डेसोके ने अभिप्रेरणा के उत्तरदायी कारक बताए हैं जागरूकता, आशा, प्रोत्साहन, अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक क्रियाएं, यानी कि सभी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, किसी कार्य को प्रारंभ करने, जारी रखने और नियमित बनाने की प्रक्रिया को प्रेरणा कहते हैं, यह विचार है यानी किसका? तो इसका सही आंसर होगा option number C, option number C is the right answer, Good का, यह विचार गुड का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, उनतीस नंबर क्वेश्चन है, गेट्स ने अधिगम की प्रक्रिया में अभिप्रेरकों के कितने कार्य बताए हैं? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, three, तीन कार्य बताए हैं। <clears throat> अभी अभिप्रेरकों के तीन कार्य बताए हैं गेट्स ने अधिगम की प्रक्रिया में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस, तीस नंबर क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा के मूल संप्रत्यय है। अभिप्रेरणा के मूल संप्रत्यय क्या है? तो ऑप्शन नंबर ए आवश्यकता, तो आवश्यकता भी है। ऑप्शन बी है चालक, तो ये भी है। ऑप्शन सी है प्रोत्साहन, तो ये भी है। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number D is the right answer, सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस, इकतीस नंबर क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा के प्रकार है। अभिप्रेरणा के क्या प्रकार है भाई? तो ऑप्शन ए है प्राथमिक अभिप्रेरक, यह भी एक अभिप्रे-, अभिप्रेरणा के प्रकार हैं। ऑप्शन बी है अर्जित अभिप्रेरक, तो यह भी अभिप्रेरणा के प्रकार हैं। इसलिए इसका सही आंसर होगा option number C, option number C is the right answer, दोनों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, टॉमस ने अभिप्रेरकों को भागों में बांटा, यानी कितने भागों में बांटा, बांटा है, कौन कौन भागों में बांटा है? तो ऑप्शन ए है प्राकृतिक, तो ये भी इसका एक भाग हो गया। ऑप्शन बी है कृत्रिम, तो ये भी एक भाग हो गया, यानी कि इसका सही आंसर होगा option number C, option number C is the right answer, दोनों भागों में बांटा है, प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों भागों में टॉमस ने अभिप्रेरकों को बांटा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, प्रेरणा का प्रश्न क्यों का प्रश्न है, यह कथन किसका है? तो इसका सही आंसर होगा option number B, option number B is the right answer, Krech एवं क्रेचफील्ड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, हम करके सीखते हैं किसने कहा है? हम करके सीखते हैं किसने कहा है? तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, Mess. किसने कहा है? तो मेस ने कहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन प्रेरणा के स्रोत है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए आवश्यकताएं, ये भी है। ऑप्शन बी है चालक, तो ये भी है। ऑप्शन नंबर सी है उद्दीपन, तो ये भी है। तो इसका सही आंसर होगा option number D, option number D is the right answer, सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, यह कथन किसका है? प्रेरणा छात्र में रुचि उत्पन्न करने की कला है, यह कथन किसका है? <clears throat> तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, Thomson. यह कथन थॉमसन का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, सामाजिक प्रेरक है, सामाजिक प्रेरक है। ऑप्शन ए है भूख, ऑप्शन बी है प्यास, ऑप्शन सी है प्रेम, ऑप्शन डी है आत्मगौरव। तो इसका सही आंसर होगा option number D, option number D is the right answer, आत्मगौरव। सामाजिक प्रेरक है आत्मगौरव का।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, जैविक प्रेरक है, जैविक प्रेरक है तो ऑप्शन ए है नींद, ऑप्शन बी है अर्जनात्मकता, ऑप्शन सी है मद्यव्यसन, ऑप्शन डी है आत्म प्रशंसा। तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, नींद जैविक प्रेरक है तो इसमें कौन है जैविक प्रेरक, तो वह नींद है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचालीस, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, प्रेरणा का अंतिम लक्षण है लक्ष्य प्राप्ति के बाद बेचैनी का समाप्त हो जाना, बेचैनी समाप्त करने का साधन है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए है उसके तनाव को दूर किया जाना, ये भी सही ऑप्शन है। ऑप्शन बी है उसको बदल दिया जाए, ये भी सही ऑप्शन है। ऑप्शन सी है उसको दबा दिया जाए, तो ये भी सही है। ऑप्शन नंबर डी है सभी, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, option number D is the right answer, सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस, चालीस नंबर क्वेश्चन है, प्रशंसा एवं निंदा दो ऐसी प्रेरणाएं हैं जो बालक में वृद्धि करती हैं। ध्यान देंगे मेरे भाई मेरे दोस्त, इस चैनल को एक बार आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए। एक बार सब्सक्राइब करने से जितने भी वीडियो बनते हैं, अपलोड होते हैं, सारे के सारे आपको मिल जाएंगे। लेकिन उसके लिए एक बार और काम कीजिएगा, आप सब्सक्राइब करने के बाद सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बगल में एक घंटा वाला बटन होता है जिसको बेल आइकन बोला जाता है, उस पर क्लिक करके ऑल पर बटन दबा दीजिएगा, आपका, आपका जो है पूरा वीडियो मिल जाएगा। और जो भी नए हैं इस चैनल पर प्लीज़ इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद जब आप प्ले लिस्ट में जाइएगा तो आपको वहां पर ऑल कॉम्पिटिटिव का एक फाइल मिलेगा, उसमें जाइएगा, उसको खोलिएगा, ओपन कीजिएगा तो ये शिक्षक का जो भी है सक्षमता परीक्षा के लिए जितना भी वीडियो बना है सारा का सारा वीडियो आपको वहाँ पर उपलब्ध मिल जाएगा। और अगर आप पीडीएफ चाहते हैं, पीडीएफ हासिल करना चाहते हैं तो इस इस क्वेश्चन के, इस वीडियो के लिंक में जाइए, डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर टेलीग्राम है, टेलीग्राम पर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल पर आके ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आपको सारे के सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक पैसा भी नहीं लगेगा इसके लिए। लेकिन उससे पहले आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करने, करना पड़ेगा। तो उसके बदले में आप जो है कम से कम ये जो वीडियो आप देख रहे हैं या चैनल पर आए हैं तो ईमानदारी से कम से कम इतना सपोर्ट आप जरूर कीजिए मेरे भाई। चलिए क्वेश्चन है, प्रशंसा एवं निंदा दो ऐसी प्रेरणाएं हैं जो बालक में वृद्धि करती है। तो इसका सही आंसर होगा option number A, option number A is the right answer, अनुशासन की। क्या होगा इसका सही आंसर? ऑप्शन नंबर ए, अनुशासन की। चलिए वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।